Good evening दोस्तों, आज हम लोग cervical cancer के बारे में पढ़ने वाले हैं। पर आपको सवाल आया होगा कि cervical cancer के बारे में हम लोग क्यों पढ़ना चाहते हैं। Cervical cancer के लिए के बारे में हम लोग इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जो interim budget हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने प्रेजेंट किया था, उसमें उन्होंने पर्टिकुलरली HPV vaccination पे फोकस किया था और उसे एज अ एक वुमन एम्पावरमेंट एजेंडा या जेंडर बजट के हिसाब से उसको पेश किया था। तो हम यहाँ पे आज साइंस एंड टेक के हिसाब से उसको स्टडी करने वाले हैं कि इस पर किस तरह के क्वेश्चंस हमें एग्जाम में आते हैं जो पीसीएस के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जिसमें साइंस टेक और साइंस पे क्वेश्चंस होते हैं। तो जो टॉपिक करंट अफेयर से पकड़कर जिस पे क्वेश्चन पूछा जाता है उसी के कॉन्टेक्स्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आइए अभी हम लोग इसको समझते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो आती है कि इसका नाम जो है HPV vaccination को प्रॉमिस किया गया था। अब HPV vaccination ये किस डिसीज़ के अगेंस्ट में दी जा रही है? तो HPV vaccination जो है ये cervical cancer के अगेंस्ट में दी जा रही है, वो हमें समझना होगा। अब बात आती है cervical cancer, तो इसमें इतना फोकस देने की क्या ज़रूरत थी? इस पर इतना फोकस देने की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि अगर हम लोग देखें तो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखते हैं कि इंडिया में हर साल एक लाख तेईस हज़ार से ज़्यादा नई केसेस इसके सामने आ रही है, जिसमें से हर साल सतहत्तर हज़ार डेथ हो रही है। तो ये वुमन और ये सबसे ज़्यादा सेकंड हाईएस्ट नंबर है जिसमें वुमन कैजुअलिटीज़ हो रही है, मॉर्टेलिटी रेट इसका सबसे ज़्यादा हाई है, इसलिए गवर्नमेंट ने भी इसको फोकस करके टारगेट करने का ठाना है। तो अब cervical cancer ये जो टॉपिक आता है, इसमें सर्विकल का मीनिंग क्या होता है? तो जैसे कि आप इस इमेज में अभी देख ही पा रहे होंगे कि ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का पार्ट है। अब यहाँ पे सर्विक्स होता कहाँ पे है, तो आपको हमें याद रखना है कि ये जो यूटेरस है, यूटेरस और ये जो बर्थ कैनल होती है उसके बीच में ये जो पोर्शन होता है इसे सर्विक्स बोला जाता है, ये वाला जो पोर्शन है। अब ये जो सर्विक्स है उसको आपको याद रखना है कि सर्विक्स कहाँ पे होता है, तो सर्विक्स हमेशा यूटेरस और जो वेजिनल कैनल है या बर्थ कैनल है उसके बीच में जो पोर्शन होता है। और यहाँ पे जब कैंसर डेवलप हो जाता है, जैसे आप इस इमेज में देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारी कैंसरस सेल की डेवलपमेंट हो चुकी है। अब यहाँ पे बेसिक जनरल अंडरस्टैंडिंग हमें ये चाहिए होती है कि कैंसर का मतलब क्या होता है। कैंसर हमारे बॉडी में तब आता है जब हमारी बॉडी एबनॉर्मली सेल प्रोड्यूस करने लग जाती है जो उसका स्पेसिफिक फंक्शन छोड़ के दूसरे कार्सिनोजेनिक फंक्शन चालू कर देती है। अब उसी के कॉन्टेक्स्ट में हमें ये याद रखना है कि जब ये जो सर्विक्स वाला पोर्शन होता है, इस सर्विक्स वाले पोर्शन में जब सेल एबनॉर्मली ग्रो करना चालू कर देती है उसे हम लोग cervical cancer बोलते हैं। और इसी cervical cancer को कंट्रोल में लाने के लिए जो गवर्नमेंट ने वैक्सीन प्रपोज की है वो है HPV vaccine. अब ये जो HPV vaccine है इसमें ये one of the leading cause है। तो सबसे पहली चीज़ एग्जाम के हिसाब से अगर हम लोग जाते हैं जहाँ पे फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं तो उसमें आपको HPV का फुल फॉर्म पता होना चाहिए।
तो अब आप इसको नोट डाउन भी कर लीजिए और हमेशा के लिए इसको याद भी रखिएगा कि एचपीवी का मीनिंग होता है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। अब ह्यूमन पैपिलोमा वायरस ये इकलौता कारण है क्या? तो नहीं। Cervical cancer के बहुत सारी रीजंस है, पर उसमें सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट जो है वो है वो एचपीवी वायरस है। और इस एचपीवी वायरस के बारे में हमें और एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है। मतलब एचपीवी वायरस फैलता कैसे है, अगर ये आपको कभी पूछा जाता है तो आपको ये समझना, वहाँ पे ये लिखते आना चाहिए कि HPV vaccine है, वायरस जो है ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, यानी कि ये सेक्सुअल रिलेशंस और सेक्सुअल कॉन्टैक्ट्स के वजह से स्प्रेड होता है और ये one of the leading cause है जिसके वजह से cervical cancer होता है। अब इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर हम लोग देखते हैं कि रिस्क यहाँ पे कौन से कौन से फैक्टर्स है जो रिस्क को बढ़ा देते हैं, तो यहाँ पे रिस्क फैक्टर्स में जो आता है तो सबसे पहली चीज़ जो है उसमें आपको याद रखना है कि वीक इम्यून सिस्टम, जिस किसी पर्सन की इम्यूनिटी सिस्टम वीक हो जाती है उस पर्सन को ये बहुत जल्दी कॉज कर सकता है। अब ध्यान में रखिए, यहाँ पे मैं पर्सन बोल रहा हूँ, यहाँ पर्सन बोलने से बेटर वर्ड रहेगा कि वुमेन्स में। ये इस cervical cancer के बारे में आपको ध्यान में रखना है कि ये वुमेन्स में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, पर्टिकुलरली वुमेन्स में ही ये होता है। इसके वन ऑफ द रीजंस होते हैं कि जब इम्यूनिटी सिस्टम किसी चीज़ के वजह से वीक हो जाए, जैसे हम लोगों ने पहले देखा था कि इसके फैलने का जो मेन कॉज जो होता है वो होता है सेक्सुअल इंटरेक्शन। तो उसमें अगर पर्सन अगर मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स रखते हैं या बहुत अर्ली एज में ये लोग सेक्सुअल इंटरकोर्स बनाना चालू कर देते हैं, वो पर्सन बहुत ज़्यादा ससेप्टेबल होते हैं cervical कैंसर्स के लिए। उसके अलावा स्मोकिंग या जो बर्थ कंट्रोल करने के लिए लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रासेप्शंस भी वगैरह जो भी यूज़ किए जाते हैं वो भी पर्सन ज़्यादा प्रॉन होते हैं जिन्हें cervical cancer हो सकता है। तो ये रिस्क वाले फैक्टर्स होते हैं। तो यहाँ पे एक पॉइंट हमेशा याद रखना है कि इसमें मोस्ट ऑफ द जो चीज़ें होती है वो वुमन होती है। तो ये किसे होता है? तो ये वुमेन्स को होता है, ये पॉइंट याद रखना है। फिर उसके बाद अब मान लीजिए कैंसर हो गया है, अब कैंसर होने के बाद उसके लिए ट्रीटमेंट के लिए कौन से कौन से सोल्यूशंस है। तो अगर किसी को cervical cancer हो जाता है तो जैसे कि नॉर्मल कैंसर ट्रीटमेंट के लिए जो भी ऑप्शंस आज की डेट में अवेलेबल है वही सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। कोई ऐसा स्पेशलाइज या पर्टिकुलर इफेक्टिव वे अभी तक के हमें नहीं मिला है। जैसे कि नॉर्मल कैंसर ट्रीटमेंट में जो ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, वन ऑफ द ऑप्शन होता है सर्जरी। सर्जरी में डॉक्टर सर्जिकल इंटरवेंशन करके वो जो ट्यूमर होता है, जो कैंसरस सेल्स होती है, उसको रिमूव कराने का काम कराते हैं। दूसरा जो होता है वो होता है कीमोथेरेपी, जिसमें पर्टिकुलरली एक ड्रग को टारगेट किया जाता है जो ऑन द वे जितने भी वो डेंजरस कैंसरस सेल्स है उन्हें किल करने का काम करती है। तीसरा ऑप्शन जो नॉर्मली होता है वो होता है रेडिएशन थेरेपी। रेडिएशन थेरेपी में क्या होता है, रेडिएशन थेरेपी में एक particular beam of energy use की जाती है टारगेटेड सेल्स को किल करने के लिए। एक इम्यूनोथेरेपी भी होती है जो आजकल बहुत न्यूज़ में चालू है, जिस पर क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। इम्यूनोथेरेपी में हम लोग अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को ट्रेन करते हैं ताकि वो उस कैंसरस सेल को रिकॉग्नाइज करे। अब ये जो इम्यूनोथेरेपी आती है तो उसमें अब हमें समझना होगा कि हमारी बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम जो है ना, अगर उसने उसको एज ए एंटीजन रिकॉग्नाइज कर लिया तो वो उसको फाइट बैक करके किल कर सकती है। इस मेथड के थ्रू हम लोग उसे अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को उसे एंटीबॉडी रिकॉग्नाइज करने के लिए ट्रेन करते हैं। ये जो नॉर्मल कैंसर ट्रीटमेंट की जो मेथड्स जो अभी अवेलेबल है वो हमेशा cervical cancer के लिए भी अवेलेबल है, पर क्या कोई ऐसा स्पेशलाइज तरीका है जिसके वजह से हम लोग cervical cancer को ट्रीट कर सकते हैं? तो देखिए, अगर cervical cancer हो जाता है तो हम लोग उसको अभी ट्रीट करने के लिए हमारे पास कोई मेथड नहीं है, पर इसके लिए सबसे बेस्ट तरीका जो है वो है प्रिवेंशन। और प्रिवेंशन के लिए हमारे पास वैक्सीन्स है। अब प्रिवेंशन के लिए जो भी वैक्सीन्स है उस कॉन्टेक्स्ट में हमें जो चीज़ यहाँ पे याद रखनी है वो ये है कि ये वैक्सीन्स जो है ये 2008 से मार्केट में अवेलेबल है, पर ये प्राइवेट हॉस्पिटल्स में अवेलेबल थी जिनकी कॉस्ट जो है ना वो नियर अबाउट 4000 के आसपास थी। अब प्राइवेट हॉस्पिटल्स में इसके वैक्सीन्स अवेलेबल है जो बहुत कॉस्टली है, जिसके वजह से जो परसेंटेज ऑफ इम्यूनाइजेशन जो है वो बहुत कम था। उसको बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ने बजट में इस साल interim budget जो प्रपोज किया था उसमें कुछ प्रोविजंस किए थे। इसलिए तो हम लोग ये टारगेट, ये टॉपिक जो है वो पढ़ रहे हैं कि गवर्नमेंट ने इसमें प्रोविजंस किए। इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट अभी फ्री में वैक्सीनेशन देने वाली है। ये H P O, H P V की वैक्सीन्स किसके लिए? तो cervical cancer को कंट्रोल करने के लिए। तो ऑब्वियसली cervical cancer होता किसे है? मोस्ट ऑफ द वुमेन्स को होता है। तो गवर्नमेंट इसमें किसे टारगेट करने वाली है? तो गवर्नमेंट इसमें टारगेट करने वाली है गर्ल्स को। अब गर्ल्स को क्यों? तो ये जो वैक्सीनेशन है ये अर्ली एज में दी जाए तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है, इसीलिए तो गवर्नमेंट ने इसके लिए जो फ्री में वैक्सीनेशन देने के लिए जिस वैक्सीन को चूज़ किया है, इसका नाम हमें एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना होगा। तो ये जो है इसका नाम आता है सेरावैक। ये आपको याद रखना है कि cervical cancer के लिए जो वैक्सीन है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है सेरावैक। दूसरा, इसको बनाया किसने है, तो इसको आप सभी को याद है सीरम इंस्टीट्यूट। सीरम इंस्टीट्यूट हम सबको याद है क्योंकि इसी ने कोरोना के टाइम पे वैक्सीनेशन का मास प्रोडक्शन किया था और हमें वैक्सीन अवेलेबल करवाई थी। तो सीरम इंस्टीट्यूट ही है जो अपना इंडिया का इंडिजीनियस है जो इस वैक्सीन को बना रहा है। तो अब एग्जाम के लिए कौन सी चीज़ याद रखनी है कि cervical cancer के ट्रीटमेंट के लिए हमारे पास वैक्सीन अवेलेबल है, उस वैक्सीन का नाम है सेरावैक।
सेरावैक इसे बनाया किसने है? इसको बनाया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में। तो क्या प्राइवेटली पहले अवेलेबल नहीं थी? अवेलेबल थी, पर बहुत कॉस्टली आती थी, नियर अबाउट फोर थाउजेंड की एक वैक्सीन होती थी करके अभी गवर्नमेंट ने इसको फ्री में वैक्सीनेशन ड्राइव चलाने का डिसीजन लिया है। तो उसी टॉपिक में अगर हम लोग देखते हैं तो अभी ये जो पॉइंट्स है इनको एग्जाम के हिसाब से आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। कौन से कौन से? तो सबसे पहले जो है कि cervical cancer जो है ये इंडिया का second most common type of cancer है जो वुमेन्स में होता था। तो जितने भी वुमेन्स कैंसर के लिए डायग्नोज की जाती है उसमें सेकंड मोस्ट कॉमन कौन सा कैंसर था? तो cervical cancer था। इसलिए गवर्नमेंट ने क्या इंट्रोड्यूस किया? HPV vaccine, सेरवोवैक। अब उसका किसे देने जा रहे हैं? तो याद रखिएगा age group of nine to fourteen, किन्हें? ऑल गर्ल्स, जितनी भी गर्ल्स है उन्हें जिनका एज नाइन टू फोर्टीन है उसमें उन्हें वैक्सीन देने जा रहे हैं। अब इस वैक्सीन के कितने डोसेज है? तो इस वैक्सीन के दो डोसेज है, इस पॉइंट को याद रखना है। इस वैक्सीन के दो डोसेज है और वो हर छः महीने में एक देना है, सिक्स सिक्स मंथ के इंटरवल के बाद। तो मतलब सेरोवैक जो वैक्सीन है उसके दो डोसेज है जो सिक्स मंथ्स के बाद दिए जाने वाले हैं और किसे दिए जाएंगे? तो ऑल गर्ल्स को ये दिया जाएगा। अब ये जो है ये वैक्सीनेशन जो है इसमें हमें एक याद रखना है, ये वाला पॉइंट आपको याद होगा, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। ये जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है इसमें गवर्नमेंट इसको ऐड करने के बारे में सोच रही है। ये मिशन इंद्रधनुष के अंदर सेलेक्टिवली कई जगहों पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, पर ये जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम का जो पार्ट है ये अभी तक के नहीं बनी है और गवर्नमेंट की कोशिश है कि इसको इसका पार्ट बनाया जाए। तो ये वाला पॉइंट आपको याद रखना है कि कहीं कुछ सिलेक्टिव स्टेट्स है, फॉर एग्जांपल एक पंजाब है, यहाँ पे ये यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंदर जो मिशन इंद्रधनुष आता है उसके अंदर इस वैक्सीन को इंक्लूड किया गया है, पर ऑल इंडिया लेवल पे अभी तक इंक्लूड नहीं की गई है। तो ये पॉइंट हमेशा के लिए याद रखिएगा कि गवर्नमेंट प्रपोज कर रही है, गवर्नमेंट की कोशिश है कि इसको यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में ऐड किया जाए, पर अभी तक के नहीं किया गया है। इस पॉइंट को ध्यान में रखना है। अब ये जो सारी जो जानकारी हमने अभी जो डिस्कस की ये cervical cancer के बारे में थी। तो अभी एग्जाम के हिसाब से अगर हम लोग जो शॉर्ट नोट्स निकालते हैं जिसमें कौन सी चीज़ें हमें अच्छे से ध्यान में रखते आनी चाहिए, जो आपको रखनी है, तो ये सारे मेन पॉइंट्स आपको रटने हैं। सबसे पहला वाला पॉइंट जो आता है वो है सर्विक्स। अब ये सर्विक्स में क्या होता है, सर्विक्स क्या होता है? तो सर्विक्स जैसे हमने देखा था, uterus that connect to vagina, जो बर्थ कैनल है और यूटेरस, इनके बीच वाला जो पोर्शन आता है, जो एक पार्ट है जो इनको कनेक्ट करता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्विक्स बोलते हैं। अब सर्विक्स तो वुमेन्स में ही होता है करके ये मोस्ट ऑफ द कैंसर कहाँ पे होगा, तो वुमेन्स को ही होगा। और उसमें एबनॉर्मल सेल की ग्रोथ होती है और उस ग्रोथ के लिए लीडिंग कॉज कौन सा है, तो एचपीवी।
अब ये एचपीवी का फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, ये प्राइमरीली होता है। अब उसके लिए हम लोग क्या प्रोविजन कर रहे हैं, वैक्सीनेशन का प्रोविजन कर रहे हैं। कौन सी वैक्सीन, तो सर्वावैक वैक्सीन। अब आपको इसका नाम याद रखना है। इसके कितने डोसेज दिए जाते हैं, इसके दो डोसेज दिए जाते हैं। कितने इंटरवल के बाद, सिक्स मंथ्स। सिक्स मंथ्स के इंटरवल इंटरवल के बाद इसके डोसेज दिए जाते हैं। और ये रिकमेंडेड किसके लिए है, तो ये ऑल गर्ल्स के लिए रिकमेंडेड है। गर्ल्स वो भी कौन सा एज ग्रुप वाला, तो particularly nine to fourteen age group वाला। इसके बारे में हमें याद रखना है। साथ ही में ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, ये वाला पॉइंट हमेशा के लिए आपको याद रखना है कि एचपीवी ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है। और जो हमारी कंट्री की यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, ये इसका अभी तक के पार्ट नहीं है, कुछ सेलेक्टिव स्टेट्स में इसको ऐड किया गया है। उसका एक एग्जाम्पल है, याद रखिएगा, पंजाब है। और बाकी स्टेट्स में यूनिवर्सली ऑल इंडिया लेवल पे ऐड करने के लिए गवर्नमेंट इसके लिए प्रोविजंस कर रही है। तो दोस्तों ये थी सारी जानकारी cervical cancer के बारे में। अब आप लोगों को समझना होगा कि ये टॉपिक हम लोग क्यों समझ रहे थे। ये टॉपिक हम लोग इसलिए समझ रहे थे कि साइंस एंड टेक के क्वेश्चन जो होते हैं वो करंट अफेयर से आते हैं। इस साल के इंटरमीडिएट बजट में भी इसको प्रोविजन था। अब बजट में भी जब इसको फिर से नई गवर्नमेंट बजट देगी तो इसमें फिर से इसके बारे में प्रोविजंस आएंगे, फिर से इसके बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन आएगी, तो इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि आपको इस पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब ये जो क्वेश्चंस है ये प्रीलिम्स में भी आएंगे और मेंस में भी आएंगे। अब प्रीलिम्स में इस पर क्वेश्चन किस टाइप के आ सकते हैं, कौन से कौन से तरीके से पूछे जा सकते हैं, ये हम लोग स्टेट पीएससी के कॉन्टेक्स्ट में देख रहे हैं। तो कुछ क्वेश्चन है, जैसे आप ट्राई करके देखिए कि आपको इसके आंसर्स आते हैं क्या। देखिए पहला question, which of the following is a primary cause of cervical cancer. अब निम्नलिखित में से कौन सा cervical cancer का प्राथमिक कारण है। अब ये एक सिंपल सा सवाल है। अब इसके चार ऑप्शंस भी आप पढ़ सकते हैं। हेपेटाइटिस बी वायरस है, ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस है, एप्स्टीन बार वायरस है। एज यूजुअल you know कि इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है एचपीवी वायरस। आपको ये याद रखना है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कौन सा आ सकता है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following vaccine is administered to prevent cervical cancer caused by the HPV। अब यहाँ पे आपको वैक्सीन का नाम पूछा गया है कि कौन सी वैक्सीन दी जाती है अगर cervical cancer को प्रिवेंट करना है तो। जैसे हमने देखा था, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं बीसीजी वैक्सीन है, सेरावैक वैक्सीन है, एमएमआर वैक्सीन है, हेपेटाइटिस बी वैक्सीन है। तो आंसर आपको याद रखना होगा। उसी के साथ आपको ये बाकी की सारी वैक्सीन किसके लिए दी जाती है उसके बारे में भी जानकारी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए बीसीजी वैक्सीन जो है ये टीबी के लिए दी जाती है, एमएमआर वैक्सीन ये मीजल्स एंड रूबेला के लिए दी जाती है। हेपेटाइटिस बी के लिए वैक्सीन हम लोग हेपेटाइटिस बी को कंट्रोल करने के लिए देते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हुआ? Cervavac. Okay, then next question कैसा आ सकता है? तो देखिए, how many dosage of Cervavac vaccine are required for effective prevention against HPV। अब कितने डोसेज चाहिए? तो हमने देखा था इसके दो डोसेज चाहिए, और वो भी कितने इंटरवल के बाद चाहिए? तो सिक्स मंथ्स के इंटरवल के बाद चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब ये एक देख लिए, human papilloma virus is primarily transmitted through which of the following means. अब इसका ट्रांसमिशन जो होता है वो किस मीन्स के थ्रू होता है? अब जैसे हम लोगों ने पॉइंट नोट डाउन में भी दिखा था, और आपको उसे याद रखना है कि ये जो डिसीज़ है ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है। ठीक है दोस्तों, अब ये तो थे प्रीलिम के हिसाब से जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, पर मेंस में तो हमें डिस्क्रिप्टिव टाइप का भी क्वेश्चंस आएगा, और डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस के लिए हमें क्या चाहिए? कंसेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए, तभी तो जाकर हम लोग वो डिस्क्रिप्टिव आंसर लिख पाएंगे। जैसे ये एक क्वेश्चन को पढ़ते हैं सो, और इसको बारे में सोचते हैं कि इसका आंसर कैसे हो सकता है, क्या हो सकता है। जैसे देखिए, discuss the significance of human papilloma virus in a etiology of cervical cancer, critically examine current strategies for prevention of cervical cancer in India, including a role of vaccines such as Cervavac. अब cervical cancer के कारणों में ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के महत्व पर चर्चा करें। अब ये जो क्वेश्चन का जो पार्ट था इसमें हमें बताना पड़ेगा कि cervical cancer का जो लीडिंग कॉज जो है वो कौन है, तो ये वायरस है, और ये वायरस कैसे ट्रांसमिट होता है, और इसके कॉजेज़ कौन से कौन से है, और इसका रेट बढ़ने के जो रेट बढ़ रहा है उसके कारण कौन से, जो हम लोगों ने अभी डिस्कस किए थे इस वीडियो में। चाहे तो आप इसको फिर से रिवाइंड करके देख लीजिए, वो आपको लिखते आना चाहिए। साथ ही में इन्होंने पूछा है कि प्रिवेंशन ऑफ cervical cancer के लिए कौन सी कौन सी स्ट्रैटेजीज़ है। अब जो स्ट्रैटेजीज़ है उसमें से एक और उसका आलोचनात्मक वर्णन भी करना है। तो स्ट्रैटेजीज़ में से एक तो सबसे पहली स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि अवेयरनेस, सेकंड होना चाहिए वैक्सीनेशन का अवेलेबल, वो भी सरकारी हॉस्पिटल में फ्री ऑफ कॉस्ट, जो कि गवर्नमेंट अभी कर रही है। आप उसको आलोचना कर सकते हैं कि ये अभी पहले क्यों नहीं किया था, या इसको इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम का पार्ट बना के सभी को दे देना चाहिए। इस टाइप के पॉइंट्स लिखकर आप इसका मेंस का भी आंसर लिख सकते हैं। आई होप कि आपको ये cervical cancer वाला टॉपिक समझ में आया होगा। जो भी पॉइंट्स मैंने इंपॉर्टेंट बताए हैं आप उन्हें नोट डाउन करके याद कर लीजिएगा। अगर आपको क्वेश्चन आता है तो आपको इसका आंसर बराबर लिखते आना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही।